नमस्कार दोस्तों, मैं जीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय indore के जो अंडर ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट हैं जिनका एग्ज़ाम अप्रैल में होने वाला है, अगर वह एग्ज़ाम किसी कारण कैंसिल होता है तब university के द्वारा एग्ज़ाम कैसे लिया जाएगा, तो इस video में हम उसी की जानकारी देने वाले हैं। तब आप इस video को पूरा देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट आए वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं दोस्तों, देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय exam 2021 कोरोना की वजह से ऑफलाइन परीक्षा निरस्त हुई तो davv के पास है प्लान बी। यानी दोस्तों, जो university प्रबंधक है उनके द्वारा एक नया जो तरीका है एग्ज़ाम लेने का, अगर किसी कारणवश एग्ज़ाम कैंसिल होता है ऑफलाइन, तब उनके द्वारा एक नया तरीका बना दिया गया है जिसमें आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा ही। तो वह तरीका क्या है, तब आप देख सकते हैं कि अप्रैल से होने वाली B A, B com, B S C की ऑफलाइन परीक्षा पर असमंजस बना हुआ है। बढ़ते संक्रमण के चलते परीक्षा निरस्त हो सकती है। ऐसी स्थिति में विश्वविद्यालय उस तारीख पर पेपर कैसे करवाएगा, इसके लिए अधिकारियों ने प्लान बी तैयार करके रखा है। यानी ओपन बुक पद्धति से परीक्षा होगी। बाकायदा विश्वविद्यालय ने प्रत्येक विषय के पेपर बना रखे हैं। यह काम कॉमर्स, साइंस और आर्ट्स संकाय को 10 दिन पहले ही बोल दिया गया था। यानी दोस्तों, university प्रबंधक के द्वारा जो सभी कोर्सेज के जो प्रबंधक हैं उनको क्वेश्चन पेपर बनाने के लिए पहले से नोटिफिकेशन दे दिए गए हैं और इस पे काम चल रहा है। अगर कोरोना के वजह से जो संक्रमण फैल रहा है उसके वजह से अगर university के द्वारा ऑफलाइन जो एग्ज़ाम है उसको अगर निरस्त किया जाता है, तब university के द्वारा ओपन बुक सिस्टम पे आधारित एग्ज़ाम लिया जाएगा, जो कि दोस्तों आप घर से ही दे सकते हैं। साथ में 1 अप्रैल से 15 मई के बीच यूजी यानी अंडर ग्रेजुएट के जो फर्स्ट, सेकेंड और फाइनल ईयर की परीक्षा है करवाना है। लेकिन मार्च से कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है। रोजाना 200 से अधिक मरीज मिल रहे हैं। बताया जाता है कि विश्वविद्यालय ने ओपन बुक परीक्षा के लिए सारी ज़रूरी तैयारी कर रखी है। यानी दोस्तों, अगर गवर्नमेंट का कोई भी नोटिफिकेशन आता है तब university आपका जो एग्ज़ाम होगा वो डायरेक्ट ओपन बुक सिस्टम पे आधारित ले लेगा, ऑफलाइन ना लेके उसको ऑनलाइन लेगा। संकाय अध्यक्षों को सारे विषय के पेपर तैयार करने को कहा गया है। अधिकारियों का कहना है कि संक्रमण की वजह से परीक्षा को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता है। तय तारीख के बीच परीक्षा करवाएंगे। इसके लिए बी प्लान तैयार है। शासन से निर्देश आने के बाद परीक्षा पर फैसला लिया जाएगा। वैसे प्लान बी के तहत कॉलेजों को भी ओपन बुक के तहत कॉपियां जमा कर मूल्यांकन करने की जिम्मेदारी दी जाएगी। यानी दोस्तों, जो कॉलेज होंगे वो कॉपी को कलेक्शन सेंटर के तौर पे कलेक्ट करेंगे और वहीं से उसका जो मूल्यांकन यानी कॉपी चेक करने की कार्रवाई चालू कर दी जाएगी।